हेलो फ्रेंड्स, आज के इस क्लास में इतिहास की प्रमुख घटनाएं, सबसे पहले आप देखते चलिए क्या देखने वाले हैं, फिर आपको पढ़ने में ज़्यादा मज़ा आएगा। तीन टॉपिक को कवर करेंगे। तीन में क्या क्या रहेगा, इतिहास की प्रमुख घटनाएं, जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे हो कौन सी घटना कब हुई थी, सबसे पहले इसे देखेंगे। फिर इसके बाद नंबर सेकेंड पे आएंगे, उस वक्त गवर्नर जनरल या फिर वायसराय जो भी रहे थे, कौन थे नहीं थे, सबसे पहले उसे देखेंगे। आप यहाँ पे देख लीजिए एक नज़र। और इसके बाद फिर थर्ड टॉपिक जो आएगा, इतिहास की प्रमुख घटनाएं, कौन सी घटना किस ईस्वी में घटी थी, इसे देखेंगे। और आपको पता ही है, इसे देखने के बाद टेस्ट भी लगाने वाले हैं। आज का यह क्लास आपका काफ़ी ज़बरदस्त होने वाला है, आप थोड़ा ध्यान से आज के इस क्लास को देखिएगा। आज के इस क्लास को दो बार रिपीट किया जाएगा, इसे भी आप ध्यान रखिएगा, क्योंकि आप किसी भी जॉब की तैयारी कर रहे हो, आपको इतना पता रखना है कि यहाँ से सवाल बनकर आता है और काफ़ी कन्फ्यूजन वाला यह टॉपिक रहता है। जिन लोगों का टॉपिक पहले से कवर है उनके लिए अच्छी बात है, रिवीजन हो जाएगा। जिनको अच्छे से नहीं पता हो, आप क्लास में अच्छे से बने रहिएगा। यकीन मानिए अच्छे से आज का यह अगर आप क्लास देख लेते हो एग्जामिनेशन में आपका, या फिर प्रैक्टिस सेट जब आप लगाओगे, खुद ब खुद आपको पता चलेगा इसका क्या वैल्यू है। आज के इस क्लास का वैल्यू आपको उस वक्त पता चलेगा। तो आइए बिना टाइम बर्बाद किए हुए स्टार्ट करते हैं आज के इस क्लास का पॉइंट नंबर फर्स्ट को। भारत में आर्यों का आगमन पूछेगा कब हुआ था, 1500 ईसा पूर्व में। ऋग्वैदिक काल माना जाता है 1500 से 1000 ईसा पूर्व के समय तक को। उत्तर वैदिक काल पूछेगा 1000 से 600 ईसा पूर्व तक के समय को उत्तर वैदिक समय माना गया है। महावीर का जो जन्म है 540 ईसा पूर्व में। महावीर स्वामी के निर्वाण के बारे में पूछेगा 468 ईसा पूर्व में। गौतम बुद्ध का जन्म पूछता है 563 ईसा पूर्व में। गौतम बुद्ध का महापरिनिर्वाण हुआ था 483 ईसा पूर्व में। सिकंदर भारत पर आक्रमण किया था 326 और 325 ईसा पूर्व, आपको ध्यान रखना है। चंद्रगुप्त मौर्य की मृत्यु हो गई थी दो सौ अंठानवे ईसा पूर्व में। अशोक द्वारा कलिंग पर विजय प्राप्त किया गया था 261 ईसा पूर्व में। विक्रम संवत का आरंभ पूछेगा कब, तो ये आपके अंठावन ईसा पूर्व में शुरुआत इसकी हो गई थी। शक संवत का पूछेगा तो 78 ईस्वी बताएंगे। हिजरी संवत का आरंभ पूछेगा 622 ईस्वी बताना है। फाहियान भारत की यात्रा किया था 405 से 411, यहाँ पे ध्यान रखिएगा। आपके प्रैक्टिस सेट में एक दो साल यहाँ पे आगे पीछे भी दिया जाता है, उस हिसाब से आपको देखना है इस चीज़ को। हर्षवर्धन का शासनकाल 606 से 647 ईस्वी तक माना जाता है। ह्वेनसांग की भारत यात्रा हुई थी 630 ईस्वी में। चीनी यात्री इत्सिंग बिहार का भ्रमण किया 673 ईस्वी में। भारत पर पहला मुस्लिम आक्रमण हुआ था सात सौ बारह में इतिहास का भी टॉपिक आपको दिया जा चुका है। सोमनाथ मंदिर पर आक्रमण हुआ था एक हज़ार पच्चीस ईस्वी में। तराइन का पहला युद्ध ग्यारह सौ इक्यानवे, दूसरा वाला ग्यारह सौ बिरानवे। गुलाम वंश की स्थापना बारह सौ छः में करी गई थी। इब्न बतूता का भारत आगमन कब हुआ था? तेरह सौ तैंतीस ईस्वी में। विजयनगर साम्राज्य की स्थापना तेरह सौ छत्तीस में किया गया था। तैमूर लंग का भारत पर आक्रमण तेरह सौ अंठानवे ईस्वी में हुआ था। गुरु नानक देव जी का जन्म पूछेगा चौदह सौ उनहत्तर ईस्वी में हुआ था। वास्को डिगामा का भारत आगमन हुआ था चौदह सौ अंठानवे में। आगरा शहर की स्थापना की गई थी पंद्रह सौ छः में। चौसा का युद्ध हुआ था पंद्रह सौ उनचालीस, कन्नौज कहिए बिलग्राम कहिए पंद्रह सौ चालीस में हुआ था। पानीपत का पहला वाला युद्ध हुआ था पंद्रह सौ छब्बीस, दूसरा वाला हुआ था पंद्रह सौ छप्पन में, तीसरा वाला पानीपत का युद्ध हुआ था सत्रह सौ इकसठ में। अकबर का जन्म पूछा जाता है पंद्रह सौ बयालीस ईस्वी में अकबर का जन्म हुआ था। अकबर का राज्य का जो वो मतलब ताज वह पहनाया गया था वो पंद्रह सौ छप्पन में हुआ था। हल्दी घाटी का युद्ध हुआ था पंद्रह सौ छिहत्तर। दीन ए इलाही धर्म की स्थापना पंद्रह सौ बिरासी में। ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना पूछेगा सोलह सौ ईस्वी में। अकबर द्वारा मनसबदारी का आरंभ हुआ था पंद्रह सौ चौहत्तर में। पलासी का युद्ध अगर पूछता है सत्रह सौ सत्तावन, बेदरा का युद्ध सत्रह सौ उनसठ, बक्सर का युद्ध पूछेगा सत्रह सौ चौंसठ। पहला आंग्ल मैसूर युद्ध हुआ था सत्रह सौ सड़सठ से उनहत्तर तक चला था, दूसरा वाला सत्रह सौ अस्सी से चौरासी चला था, तीसरा वाला नब्बे से बिरानवे तक रहा था और चौथा वाला था सत्रह सौ निन्यानवे से लेकर के सत्रह सौ निन्यानवे में ये हुआ था चौथा वाला आंग्ल मैसूर युद्ध। आप इसे जरूर याद रख लीजिएगा। सन्यासी विद्रोह पूछा जाता है सत्रह सौ सत्तर में। संथाल विद्रोह अठारह सौ पचपन से छप्पन चला था। अहोम विद्रोह हुआ था अठारह सौ अट्ठाईस से तैंतीस तक। आप इस पॉइंट को आशा करता हूँ कि ध्यान से आपने देखा होगा। आइए एक बार फिर से अच्छे से थोड़ा स्लो से इस बार आप इसे देख करके रिवाइज कर लीजिएगा, ज़्यादा बेहतर रहेगा आपके लिए। देखिए, भारत में आर्यों का आगमन पंद्रह सौ ईसा पूर्व में हुआ था। ऋग्वैदिक काल पंद्रह सौ से एक हज़ार ईसा पूर्व के समय को माना गया है। उत्तर वैदिक काल एक हज़ार से छः सौ ईसा पूर्व तक के समय को माना गया है। महावीर स्वामी का जन्म हुआ था पाँच सौ चालीस ईसा पूर्व में। महावीर स्वामी का निर्वाण हुआ था चार सौ अड़सठ ईसा पूर्व में। गौतम बुद्ध का जन्म पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व में हुई थी। गौतम बुद्ध का महापरिनिर्वाण, जैसे मतलब मृत्यु का, मृत्यु को महापरिनिर्वाण कहा गया था, चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में हुआ था। सिकंदर का भारत पर आक्रमण तीन सौ छब्बीस पच्चीस ईसा पूर्व में हुआ था। चंद्रगुप्त मौर्य की मृत्यु पूछा जाता है दो सौ अंठानवे ईसा पूर्व में हो गई थी। अशोक के द्वारा कलिंग पर विजय हुआ था दो सौ इकसठ ईसा पूर्व में। विक्रम संवत का आरंभ अंठावन ईसा पूर्व में हुआ था। शक संवत का आरंभ यानी कि स्टार्टिंग कब हुआ था शक संवत का?
संवत का तो अठहत्तर ईस्वी में, हिजरी संवत का पूछेगा तो 622 ईस्वी में। फाहियान भारत की यात्रा किए थे 405 से 411 के टाइम में। हर्षवर्धन का शासनकाल 606 से छः सौ सैंतालीस ईस्वी तक रहा था। ह्वेनसांग की भारत की यात्रा हुई थी 630 ईस्वी में। चीनी यात्री इत्सिंग ये बिहार आए थे छः सौ तिहत्तर ईस्वी में। भारत पर प्रथम मुस्लिम आक्रमण हुआ था 712 ईस्वी में। सोमनाथ मंदिर पर आक्रमण किया गया था 1025 में। चलिए आप लोग कमेंट करके बता सकते हैं कि सोमनाथ मंदिर पर आक्रमण किसने किया था, इस मंदिर को किसने लूटा था। जवाब पता हो तो कमेंट करिए। तराइन का पहला वाला युद्ध हुआ था ग्यारह सौ इक्यानवे, तराइन का दूसरा वाला युद्ध हुआ था ग्यारह सौ बिरानवे। गुलाम वंश की स्थापना पूछा जाता है बारह सौ छः ईस्वी में। इब्न बतूता का भारत आगमन हुआ था तेरह सौ तैंतीस में। विजयनगर साम्राज्य की स्थापना हुई थी तेरह सौ छत्तीस में। तैमूर लंग भारत पर आक्रमण किया तेरह सौ अंठानवे में। गुरु नानक देव जी का जन्म चौदह सौ उनहत्तर में हुआ था। वास्को डी गामा का भारत आगमन हुआ था चौदह सौ अंठानवे ईस्वी में। आगरा शहर की स्थापना पंद्रह सौ छः में करी गई थी। चौसा का युद्ध हुआ था पंद्रह सौ उनचालीस में। कन्नौज, इसे आप बिलग्राम के भी नाम से जानते हो, इसका युद्ध हुआ था पंद्रह सौ चालीस में। पानीपत का पहला वाला युद्ध हुआ था पंद्रह सौ छब्बीस में। पानीपत का दूसरा वाला युद्ध हुआ था पंद्रह सौ छप्पन ईस्वी में। पानीपत का तीसरा वाला युद्ध हुआ था सत्रह सौ इकसठ, आप ध्यान रखिएगा। अकबर का जन्म पंद्रह सौ बयालीस में, राज्यारोहण हुआ था पंद्रह सौ छप्पन में। हल्दी घाटी का युद्ध हुआ था पंद्रह सौ छिहत्तर में। इन तीनों को आप ध्यान रख लीजिए। आइए नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं। दीन ए इलाही धर्म की स्थापना हुई थी पंद्रह सौ बिरासी में। ईस्ट इंडिया कंपनी जो था, ईस्ट इंडिया कंपनी, इसकी स्थापना सोलह सौ ईस्वी में हुई थी। अकबर द्वारा मनसबदारी का जो स्टार्टिंग किया गया था वो पंद्रह सौ चौहत्तर में। पलासी का युद्ध हुआ था सत्रह सौ संतावन में। बेदरा का युद्ध हुआ था सत्रह सौ उनसठ में। जो बक्सर का युद्ध है ये हुआ था सत्रह सौ चौंसठ में। पहला आंग्ल मैसूर युद्ध सत्रह सौ सड़सठ से उनहत्तर तक चला। दूसरा आंग्ल मैसूर युद्ध सत्रह सौ अस्सी से चौरासी तक चला। तीसरा आंग्ल मैसूर युद्ध हुआ था सत्रह सौ नब्बे से बिरानवे तक। चौथा वाला हुआ था सत्रह सौ निन्यानवे ईस्वी में। सन्यासी विद्रोह हुआ था कब? सत्रह सौ सत्तर में। संथाल विद्रोह हुआ था अठारह सौ पचपन और छप्पन के समय में। अहोम विद्रोह हुआ था अठारह सौ अट्ठाईस से तैंतीस टाइम, तैंतीस ईस्वी जो था इसी टाइम में चला था। अब आ जाते हैं गवर्नर जनरल और वायसराय, देखते हैं किस वक्त कौन से गवर्नर जनरल या फिर वायसराय रहे थे।
बंगाल का पहला गवर्नर जनरल वारेन हेस्टिंग्स। पिंडारियों का दमन हुआ था लॉर्ड हेस्टिंग्स के समय में इसने किया। बंगाल में द्वैत शासन शासन जो है रॉबर्ट क्लाइव ने स्टार्ट किया था। बंगाल में अस्थायी बंदोबस्त लॉर्ड कॉर्नवालिस ने। भारत में सिविल सेवा का जनक लॉर्ड कॉर्नवालिस को माना जाता है। भारत का अंतिम गवर्नर जनरल था लॉर्ड केनिंग। भारत का प्रथम वायसराय पूछेगा तो लॉर्ड केनिंग था। स्वतंत्र भारत का प्रथम governor general Lord Mountbatten. Bengal का विभाजन किया था कर्जन ने। रेलवे बोर्ड का गठन किया था लॉर्ड कर्जन ने। बंगाल विभाजन को लॉर्ड जो ये रद्द किया था लॉर्ड हार्डिंग ने किया था, सेकेंड जो था। भारत में रेलवे और डाक की स्थापना डलहौजी के समय में हुआ था। पहली बार पाकिस्तान की मांग लिनलिथगो के समय, जलियांवाला बाग हत्याकांड चेम्सफोर्ड के समय, सती प्रथा जो कि अठारह सौ उनतीस में अंत हुआ था और ठगी प्रथा जिसका कि 1830 में समाप्ति हुआ था विलियम बेंटिक के समय में। पहला फैक्ट्री अधिनियम पारित हुआ था लॉर्ड रिपन के समय। अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय की स्थापना 1920 में चेम्सफोर्ड के समय में हुई थी। संविधान सभा का जो पहला बैठक है लॉर्ड वेवेल के समय में हुआ था। बम्बई, कलकत्ता तथा मद्रास में हाईकोर्ट की स्थापना जो अठारह सौ बासठ में करी गई थी लॉर्ड केनिंग के समय में हुई थी। होम रूल लीग की स्थापना और चंपारण सत्याग्रह जो 1917 में हुआ था चेम्सफोर्ड के समय में। सहायक संधि की शुरुआत तथा फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना 1800 ईस्वी में वेलेजली के समय में हुआ था। भारत में सहायक संधि का प्रयोग किसने? डुप्ले ने किया। महारानी विक्टोरिया केसर ए हिंद की जो उपाधि से सम्मानित हुई थी 1877 में लॉर्ड लीटन के समय में। अंग्रेजी को शिक्षा का माध्यम बनाना 1835 में लॉर्ड विलियम बेंटिक ने किया था। बंगाल का शेर कह, कहता था लॉर्ड वेलेजली को। साइमन कमीशन भारत आया लॉर्ड इरविन के समय। क्रिप्स मिशन भारत आगमन हुआ था लॉर्ड लिनलिथगो के समय में। कैबिनेट मिशन पूछेगा लॉर्ड वेवल के समय में आया था। मुस्लिम लीग की स्थापना के समय लॉर्ड मिंटो सेकेंड थे। दूसरा वाला जो विश्व युद्ध हुआ था लॉर्ड लिनलिथगो के समय और भारत छोड़ो आंदोलन भी इसी के समय में हुआ था। अस्थायी स्वशासन आरंभ जो है प्रारंभ किया था लॉर्ड रिपन ने। सविनय अवज्ञा आंदोलन की शुरुआत लॉर्ड इरविन के समय में और सहयोग आंदोलन शुरू किए लॉर्ड चेम्सफोर्ड ने। कांग्रेस का जब जन्म हुआ था उस वक्त लॉर्ड डफरीन रहे थे। भारतीय प्रेस का मुक्तिदाता मेटकॉफ को कहा जाता है। नरबलि प्रथा का अंत लॉर्ड हार्डिंग के समय में हुआ था। दास प्रथा का उन्मूलन लॉर्ड एलनबरो के समय में। भारत में जनगणना की शुरुआत लॉर्ड मेयो के समय। नियमित जनगणना की शुरुआत लॉर्ड रिपन ने किए थे।
पहला वाला जो गोलमेज सम्मेलन हुआ लॉर्ड इरविन के समय, दूसरा वाला गोलमेज सम्मेलन वेलिंगटन और तीसरे वाले में भी वेलिंगटन ही रहे थे। आइए इसे एक बार फिर से आप देख लीजिए, काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है यह। बंगाल का पहला गवर्नर जनरल वारेन हेस्टिंग्स, पिंडारियों का दमन हेस्टिंग्स के समय में, बंगाल में द्वैत शासन क्लाइव के समय, बंगाल में अस्थायी बंदोबस्त लॉर्ड कॉर्नवालिस के समय, भारत में सिविल सेवा का जनक कॉर्नवालिस को माना जाता है। भारत का अंतिम गवर्नर जनरल लॉर्ड कैनिंग थे। भारत का प्रथम वायसराय पूछेगा तो कैनिंग ही आपको बताना है। स्वतंत्र भारत का प्रथम गवर्नर जनरल लॉर्ड माउंटबेटन थे। बंगाल का विभाजन कर्जन किए थे। रेलवे बोर्ड का गठन कर्जन किए थे। बंगाल विभाजन रद्द किए थे लॉर्ड हार्डिंग सेकेंड। भारत में रेलवे की स्थापना और डाक की स्थापना डलहौजी के समय में। पहली बार पाकिस्तान की मांग लिनलिथगो के समय में। जलियांवाला बाग हत्याकांड चेम्सफोर्ड के समय में हुआ था। सती प्रथा का अंत अठारह सौ उनतीस में और ठगी प्रथा की समाप्ति यानी कि अंत हुआ था अठारह सौ तीस में लॉर्ड बेंटिक के समय में। पहला वाला फैक्ट्री अधिनियम पारित हुआ था लॉर्ड रिपन के समय में। अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय की स्थापना 1920 चेम्सफोर्ड के समय में हुई थी। संविधान सभा की प्रथम बैठक लॉर्ड वेवेल के समय में। मुंबई, कलकत्ता और मद्रास में हाई कोर्ट की स्थापना अठारह सौ बासठ में लॉर्ड कैनिंग के समय में हुई थी। होम रूल लीग की स्थापना तथा चंपारण सत्याग्रह उन्नीस सत्याग्रह जो नाइनटीन सेवनटीन में हुआ था चेम्सफोर्ड के समय में। सहायक संधि की शुरुआत तथा फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना अठारह सौ ईस्वी में वेलेजली के समय में हुआ था। भारत में सहायक संधि का प्रयोग डुप्ले ने किए। महारानी विक्टोरिया केसर ए हिंद उपाधि से सम्मानित हुई थी अठारह सौ सत्तर में लॉर्ड लीटन के समय में। अंग्रेजी को शिक्षा का माध्यम बनाया गया था 1835 में लॉर्ड विलियम बेंटिक ने बनाए थे। बंगाल का शेर लॉर्ड वेलेजली को माना जाता था। साइमन कमीशन भारत आया लॉर्ड इरविन के समय में, ठीक है। देखिए क्रिप्स मिशन का आगमन हुआ था लॉर्ड लिनलिथगो के समय में। कैबिनेट मिशन भारत का पहुंचा वेवेल के समय। मुस्लिम लीग की स्थापना लॉर्ड मिंटो सेकेंड के समय। दूसरा वाला विश्व युद्ध जब हुआ था और भारत छोड़ो आंदोलन जब चल रहा था, लॉर्ड लिनलिथगो इसी समय रहे थे। स्थानीय स्वशासन आरंभ हुआ रिपन के समय। सविनय अवज्ञा आंदोलन के समय लॉर्ड एडविन थे। असहयोग आंदोलन शुरू हुआ था चेम्सफोर्ड के समय में। कांग्रेस का जब जन्म हुआ यानी कि स्थापना हुई थी उस वक्त डफरिन रहे थे। भारतीय प्रेस का मुक्तिदाता चार्ल्स मेटकॉफ को माना जाता है। नरबलि प्रथा का अंत लॉर्ड हार्डिंग ने किए थे। दास प्रथा का उन्मूलन लॉर्ड एलनबरो किए थे। भारत में जनगणना की शुरुआत लॉर्ड मेयो के समय में हुई थी और नियमित जनगणना पूछेगा तो रिपन के समय में। पहला वाला गोलमेज सम्मेलन लॉर्ड इरविन के समय में, दूसरा और तीसरा गोलमेज सम्मेलन हुआ था लॉर्ड वेलिंगटन के समय में। अब इतिहास की प्रमुख घटनाओं में अब देखिए, विद्रोह वगैरह खास करके जो सम्मेलन वगैरह था, गांधी जी की हत्या वगैरह कब कब क्या हुई थी, हत्या कब हुई थी, इन सब पॉइंट्स को देखेंगे इस क्लास में भी। पाइका विद्रोह 1817 से 25 ईस्वी तक चला। भील विद्रोह 1818 से 31 तक, हो विद्रोह 1820-21 में, कोल विद्रोह 1831-32 में, रामोसी विद्रोह 1822 से 29 चला। बहावी आंदोलन का समय रहा था 1826 से इकहत्तर, खासी विद्रोह 1833 में। फिर से देखिए, पाइका विद्रोह 1817-25, भील विद्रोह 1818 से 31, हो विद्रोह 1820-21, कोल विद्रोह 1831-32, रामोसी विद्रोह 1822 से 29 चला। बहावी आंदोलन 1826 से इकहत्तर रहा था। खासी विद्रोह पूछेगा 1833 आपको बताना है। नील विद्रोह का टाइम पीरियड जो है अठारह सौ उनसठ से 60, फराइजी आंदोलन हुआ था 1838 से 60, मुंडा विद्रोह 1899 और 1900 ईस्वी में, मोपला विद्रोह हुआ था 1920-22, कूका आंदोलन हुआ था 1840-72, कांग्रेस की स्थापना 85 में, तेभागा आंदोलन हुआ था अठारह सौ ये उन्नीस सौ छियालीस में, नील विद्रोह अठारह सौ उनसठ साठ, फराइजी आंदोलन 1838 से 60, मुंडा विद्रोह 1899 से 1900, मोपला विद्रोह 1920 से 22, कूका आंदोलन 1840 से बहत्तर, कांग्रेस की स्थापना 1855 में, तेभागा आंदोलन 1946 में हुआ था। बंगाल में अस्थायी बंदोबस्त पूछेगा कब हुआ था, सत्रह सौ तिरानवे में। बंगाल का प्रथम विभाजन 1905 में, मुस्लिम लीग की स्थापना 1906 में, मार्ले मिंटो सुधार 1909 में, चंपारण सत्याग्रह 1917 हुआ था, खेड़ा सत्याग्रह 1918 में हुआ था। फिर से देखिए, बंगाल का पहला विभाजन 1905, मुस्लिम लीग की स्थापना 6, मार्ले मिंटो सुधार 1909 में आया, चंपारण सत्याग्रह 17 में हुआ, खेड़ा आंदोलन 1918 में हुआ था, खिलाफत आंदोलन 1919 में, पहला विश्व युद्ध 14 से 18 चला था, दूसरा वाला उनचालीस से 45 चला था, लखनऊ समझौता 16 में, होम रूल लीग की स्थापना 16 में, जलियांवाला बाग हत्याकांड हो गया था 1919 में, रॉलेट एक्ट भी पारित हुआ था 1919 में, असहयोग आंदोलन 1920 से 22 में, वाइकोम सत्याग्रह 1924 से 25 में चला था। नेक्स्ट देखिए, साइमन कमीशन का आगमन 1928 में, दांडी मार्च, नमक सत्याग्रह 1930 में हुआ था, गांधी इरविन समझौता हुआ था 1931 में, कैबिनेट मिशन का आगमन हुआ था 1946 में, महात्मा गांधी की हत्या 1948 में, चीन का जो भारत पर आक्रमण है उन्नीस सौ बासठ में, भारत पाकिस्तान युद्ध हुआ था पैंसठ, ताशकंद समझौता उन्नीस सौ छियासठ, तालीकोटा का युद्ध हुआ था पंद्रह सौ पैंसठ में। कारगिल वाला युद्ध उन्नीस सौ निन्यानवे में। पहला गोलमेज सम्मेलन तीस, दूसरा इकतीस, तीसरा बत्तीस। सविनय अवज्ञा आंदोलन हुई थी उन्नीस सौ तीस में। क्रिप्स मिशन का आगमन हुआ था उन्नीस सौ बयालीस में। आज़ाद हिंद फौज का गठन उन्नीस सौ बयालीस, भारत छोड़ो आंदोलन भी उन्नीस सौ बयालीस। चीनी क्रांति उन्नीस सौ ग्यारह, फ्रांसीसी क्रांति 1789, रूसी क्रांति 1917 में हुआ था। इन सबको आप जरूर से जरूर ध्यान रख लीजिएगा। आइए थोड़ा सा यहाँ से एक बार देख लेते हैं। बंगाल में अस्थायी बंदोबस्त सत्रह सौ तिरानवे से, बंगाल में प्रथम विभाजन उन्नीस सौ पाँच में, मुस्लिम लीग की स्थापना उन्नीस सौ छह में, इसे आपने दोबारा भी देखा था, थर्ड टाइम आप देख रहे हो, थोड़ा सा देख लीजिए। मार्ले मिंटो सुधार उन्नीस सौ नौ में, चंपारण सत्याग्रह सत्रह, खेड़ा आंदोलन अठारह, खिलाफत आंदोलन उन्नीस सौ उन्नीस। पहला वाला विश्व युद्ध चला था उन्नीस सौ चौदह से अठारह, दूसरा वाला चला था उन्नीस सौ उनचालीस से पैंतालीस, लखनऊ समझौता उन्नीस सौ सोलह में, होम रूल लीग की स्थापना हुई थी नाइनटीन सिक्सटीन उन्नीस सौ सोलह में ही। जलियांवाला बाग हत्याकांड उन्नीस सौ उन्नीस में, रॉलेट एक्ट पारित हुआ था उन्नीस सौ उन्नीस में, असहयोग आंदोलन उन्नीस सौ बीस से बाईस चला, वायकोम सत्याग्रह चौबीस पच्चीस में रहा, साइमन कमीशन का भारत आना हुआ था नाइनटीन ट्वेंटी एट में, दांडी मार्च नमक सत्याग्रह उन्नीस सौ तीस में, गांधी इरविन समझौता उन्नीस सौ इकतीस में, कैबिनेट मिशन का भारत आगमन हुआ था उन्नीस सौ छियालीस में, महात्मा गांधी जी की हत्या उन्नीस सौ अड़तालीस में, चीन का भारत पर आक्रमण नाइनटीन सिक्सटी टू में, भारत पाकिस्तान युद्ध नाइनटीन सिक्सटी फाइव में, ताशकंद समझौता नाइनटीन सिक्सटी सिक्स में। आ जाइए पंद्रह सौ पैंसठ में क्या हुआ था, तालीकोटा का युद्ध आपको ध्यान होगा, कारगिल वाला हुआ था उन्नीस सौ निन्यानवे में। पहला दूसरा तीसरा गोलमेज सम्मेलन उन्नीस सौ तीस, इकतीस और बत्तीस में लगातार चला था। सविनय अवज्ञा आंदोलन उन्नीस सौ तीस में हुआ था। क्रिप्स मिशन का भारत आना हुआ था उन्नीस सौ बयालीस में। आज़ाद हिंद फौज का गठन भी बयालीस में, भारत छोड़ो आंदोलन भी बयालीस में ही स्टार्ट हुई थी। चीन में क्रांति आई थी उन्नीस सौ ग्यारह में, चीनी क्रांति क्रांति हुई थी। फ्रांसीसी क्रांति हुआ था, हुआ था सत्रह सौ नवासी में और रूस का क्रांति हुआ था उन्नीस सौ सत्रह में। आशा करता हूँ कि आपने काफ़ी हद तक ध्यान से इसे देखा होगा और काफ़ी हद तक आपने इस पर अपना पकड़ भी बना लिया होगा। अब आपने कैसा पकड़ बनाया नहीं बनाया, MCQs लगाइए, टेस्ट लगाइए, खुद ब खुद आपको पता चल जाएगा। आज के अब जो क्लास देखने वाले हैं क्वेश्चंस का, इसमें आपको 46 MCQs देखना है। कोशिश करिए 40 प्लस हर हाल में सही करने का, मार्क्स काउंट करते चलिए, ज़्यादा अच्छा रहेगा। गौतम बुद्ध का जन्म कब हुआ था? ऑप्शन सी पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व में। पलासी का युद्ध कब हुआ था? सत्रह सौ सत्तावन में। फटाफट जवाब सोचिएगा। जलियांवाला बाग हत्याकांड के समय गवर्नर जनरल कौन था? ऑप्शन लॉर्ड चेम्सफोर्ड, यानी कि सी आपका सही जवाब है।
बक्सर का युद्ध हुआ था नंबर फोर, ऑप्शन नंबर आपका बी, बक्सर का युद्ध हुआ था सत्रह सौ चौंसठ में। साइमन कमीशन भारत कब आया था बताएं। नंबर फाइव का ऑप्शन सी 1928 में। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? ऑप्शन सी लॉर्ड कैनिंग था। उलगुलान विद्रोह किससे जुड़ा है बताएं। ऑप्शन डी बिरसा मुंडा से। पानीपत का पहला युद्ध कब लड़ा गया था? 1526 में। ताशकंद समझौता हुआ था कब? ऑप्शन सी 1966। भारत का अंतिम गवर्नर जनरल कौन था? Lord Canning, option D. हिजरी संवत का प्रारंभ हुआ था कब? ऑप्शन बी 622 हिजरी संवत का स्टार्टिंग हुआ था। कांग्रेस की स्थापना किसके शासनकाल में? ऑप्शन ए डफरिन के। दूसरा वाला विश्व युद्ध कब से कब तक चला था? वर्ल्ड वॉर सेकेंड वाला, तो ऑप्शन ए उन्नीस सौ उनचालीस से 45 तक। क्रिप्स मिशन भारत कब आया था? ऑप्शन ए 1942 में। विक्रम संवत कब प्रारंभ हुआ था? ऑप्शन बी अंठावन ईसा पूर्व में। बंगाल में अस्थायी बंदोबस्त लागू किसने किया? ऑप्शन सी लॉर्ड कॉर्नवालिस ने। सती प्रथा पर प्रतिबंध किसने लगाया था? ऑप्शन ए विलियम बेंटिक ने। बंगाल में द्वैत शासन की स्थापना किसने किया था? ऑप्शन सी रॉबर्ट क्लाइव ने। फ्रांस की क्रांति कब हुई थी? Option C nine seventeen eighty nine में, सत्रह सौ नवासी में फ्रांस की क्रांति हुई थी। कोलकाता, मद्रास एवं मुंबई में उच्च न्यायालय की स्थापना किसके शासनकाल में किया गया था? Option C right answer Lord Canning के समय में। कोलकाता में फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना किसके द्वारा करवाया गया था? Option number C Wellesley. असहयोग आंदोलन कब से कब तक चला था, कब शुरू हुआ था बताना है, तो 1920 में। Option B right answer. Panipat का तीसरा युद्ध बताएं कब लड़ा गया था? 1761 में। बंगाल का प्रथम गवर्नर, गवर्नर जनरल जो था कौन था? ऑप्शन बी वारेन हेस्टिंग्स था। प्रथम फैक्ट्री अधिनियम किसके शासनकाल में पहली बार पारित किया गया था? ऑप्शन डी लॉर्ड रिपन के समय में। रूस की क्रांति किस वर्ष हुई थी? ऑप्शन सी 1917 में। भारत में स्थानीय स्वशासन के जनक कौन था? Option D Lord Ripon. पहला वाला विश्व युद्ध कब से कब तक चला? ऑप्शन सी 1914 से 18 तक पहला वाला विश्व युद्ध हुआ था। बंगाल विभाजन किसके काल में हुआ था?
ऑप्शन ए कर्जन के समय। बंगाल विभाजन रद्द किसके समय में हुआ था? लॉर्ड हार्डिंग द्वितीय आपको बताया भी गया था। उन्नीस सौ निन्यानवे और उन्नीस सौ में जो, माफ कीजिएगा, अठारह सौ निन्यानवे और उन्नीस सौ में जो मुंडा क्रांति हुआ था उसके नेता कौन रहे थे? ऑप्शन सी बिरसा मुंडा थे। भारत में होम रूल लीग की स्थापना 1917 में किसके शासनकाल में किया गया था? ऑप्शन सी लॉर्ड चेम्सफोर्ड के समय में। चीनी क्रांति हुई थी कब? 1911 में। मुस्लिम लीग की स्थापना कब की गई थी? ऑप्शन बी 1906 में। भारत में सहायक संधि की शुरुआत पहली बार किस अंग्रेज गवर्नर जनरल ने शुरू किया था? ऑप्शन सी लॉर्ड वेलेजली ने। पानीपत का द्वितीय युद्ध कब लड़ाया गया था? पंद्रह सौ छप्पन। Option B right answer. ठगी प्रथा किसके शासनकाल में समाप्त हुई थी? ऑप्शन सी विलियम बेंटिक के समय में। शक संवत कब शुरू किया गया था? ऑप्शन सी अठहत्तर ईस्वी में। ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना कब हुई थी? सोलह सौ। ऑप्शन डी हो विद्रोह कब हुआ था? ऑप्शन सी 1820 और 21 के समय में। मोपला विद्रोह जो कि 1921 में हुआ था, कहाँ पर हुआ था बताएं? तो ऑप्शन बी मालाबार में। भारत का प्रथम वायसराय कौन था? ऑप्शन बी लॉर्ड कैनिंग सही जवाब। भारत में डाक, तार तथा रेल व्यवस्था किसके काल में शुरू हुआ था? ऑप्शन ए डलहौजी के समय में। सुरक्षा प्रकोष्ठ नीति किससे संबंधित है? ऑप्शन ए वारेन हेस्टिंग्स से। स्वतंत्र भारत का प्रथम गवर्नर जनरल कौन था? Option C Lord Mountbatten right answer. चलिए बताइए कि अपने आप को बंगाल का शेर कहता था कौन? यह सवाल आपके लिए छोड़ा जा रहा है। 46 का जवाब पता हो कमेंट करके आप बता सकते हैं। स्वागत है आपका। आशा करता हूं कि आज का क्लास आपके आने वाले आगे अड़सठवें bpsc, बिहार दरोगा, सचिवालय, सिविल कोर्ट, इन सब में काफ़ी हद तक हेल्प जरूर करेगा। क्लास आपको कैसा लगा कमेंट करके आप बताएंगे। नेक्स्ट क्लास में बहुत ही जल्द मिलेंगे इसी तरह से कोई और भी टॉपिक को लेकर के। तब तक आप पढ़ाई को अपना अच्छे से कंटिन्यू रखिए। मिलते हैं बहुत ही जल्द एक और नए अच्छे से क्लास के साथ।